चलिए let us study chapter two of your book Think Before You Leap. यहाँ लीप एक फ्रेजल वर्ड है जिसका अर्थ होता है करना। तो ये जो इसका हेडिंग दिया हुआ है थिंक बिफोर यू लीप, इसका मतलब हुआ कुछ भी करने से पहले सोचिए। ठीक है, चलिए लिखा लिखा हुआ है here is a tale about two frogs. Here is a tale about two frogs. Frog means मेंढक, फ्रॉग्स आ गया तो मेंढकों। Tale T A L E tale means कहानी, और एक होता है T A I L tail means पूंछ। तो ध्यान रखिएगा T A I L tail means पूंछ, जैसे गाय घोड़े गधे का पूंछ होता है ना, उसे पूंछ। और ये होता है T A L E tale, tale means कहानी या स्टोरी। तो लिखा हुआ है here is a tale about two frogs, दो मेंढक की कहानी है। यह कहानी किसकी है? दो मेंढक की। कितने? दो। Read on to know how the wisdom of one saved them from an impossible situation. Read on, read on का अर्थ होता है पढ़िए। रीड ऑन मतलब पढ़िए। टू नो जानने के लिए, टू नो जानने के लिए कि, हाउ कैसे, द विजडम बुद्धि, द विजडम मतलब बुद्धि अकल, ऑफ वन एक की यानी एक की अकल, सेव्ड देम उन्हें बचाया, फ्रॉम एन से, एन इम्पॉसिबल सिचुएशन, सिचुएशन असंभव परिस्थिति से, विकट परिस्थिति से। चलिए एक बार फिर इसको पढ़िए। Here is a tale about two frogs, यह दो मेंढकों की कहानी है। कितने? दो मेंढकों की कहानी है। रीड ऑन टू नो, जा यह जानने के लिए पढ़िए कि हाउ द विजडम ऑफ, कैसे वन एक की बुद्धि, सेव्ड देम उन्हें बचाया, फ्रॉम एन इम्पॉसिबल सिचुएशन असंभव परिस्थिति से। मतलब ये कि कहानी पढ़िए और पढ़कर जानिए कि कैसे एक की बुद्धि ने उन दोनों को एक असंभव विकट परिस्थिति से बचा लिया। चलिए पढ़िए आगे क्या लिखा हुआ है। वंस अपॉन अ टाइम, क्या? वंस अपॉन अ टाइम मतलब एक समय की बात है। वंस अपॉन अ टाइम एक बार की बात है। There were two frogs, there were two frogs, दो मेंढक थे। कितने मेंढक? दो।
तो कहता there were two frogs, दो मेंढक थे। They lived in a small pond, they lived in a small pond, वे एक छोटे तालाब में रहते थे। क्या? They lived in a small pond, वे एक छोटे तालाब में रहते थे। बट वन लॉन्ग समर, एक बार बहुत लंबी गर्मी पड़ी। लंबी मतलब कितनी लंबी? आसमान जितनी, मतलब ज़्यादा समय तक रहा, दो महीने तीन महीने खूब लू चलती रही। जैसे अपना गर्मी पड़ती है ना मई में जून में जो गर्मी की छुट्टियाँ होती है ना, और भी गर्मी थी। जुलाई अगस्त में बारिश नहीं हुई थी। तो करा बट वन लॉन्ग समर, एक बार बहुत अधिक गर्मी पड़ी, द पॉन्ड ड्राइड अप, और उस गर्मी के कारण तालाब सूख गया। जैसे सूख जाते हैं ना नदी तालाब ही, देखिए भी पानी नहीं मिलता है कहीं। तो वही कहता है कि एक बार बहुत लंबी गर्मी पड़ी और उस गर्मी में तालाब सूख गया। क्या हो गया? तालाब सूख गया। They were very sad, तालाब सूख गया तो उनका घर छिन गया। जब घर छिन गया तो दे वेयर वेरी सैड, वे बहुत उदास हुए। क्या हुए? बहुत उदास हुए। क्यों उदास हुए? क्योंकि तालाब सूख गया था। Now they were unable to get their food, तो क्या हुआ? Now they were unable to get their food, अब उन्हें भोजन नहीं मिलता, अब खाना नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि तालाब सूख गया था। So they went away, so they went away, इसीलिए वे वहाँ से चले गए। क्यों चले गए वहाँ से? क्योंकि तालाब सूख गया। तालाब सूख गया तो अब उन्हें कुछ खाने को नहीं मिल रहा था, तो भूखे कितने दिन रहता, इसीलिए वे लोग चले गए। कहाँ से चले गए? तालाब से। क्यों चले गए? क्योंकि तालाब सूख गया था और खाने के लिए कुछ भी नहीं मिल रहा था। आफ्टर अ लॉन्ग सर्च, मतलब खूब खोजे खूब खोजे, इधर उधर दाएं बाएं खूब गए। After a long search they found a deep well, खूब खोजे खूब खोजे, इधर उधर पानी ढूंढे कि कहीं पानी मिले खाना मिले। ढूंढते हैं ना आप लोग, भूख लगती है तो, तो आप लोग को तो खाना मिल जाता है घर पर, लेकिन इन लोगों को नहीं मिल रहा था क्योंकि इन्हें कोई खिलाता नहीं। आपकी मम्मी बनाकर खाना खिला देती है ना, लेकिन इन लोगों को कोई खाना नहीं मिल रहा था। तो खूब ढूंढे खूब ढूंढे, लास्ट में they found a deep well, एक गहरा कुआं मिला, खूब गहरा कुआं।
They were happy, वे बहुत खुश थे। क्यों खुश थे? चलो कुआँ मिल गया है, कुआँ में पानी होगा, पानी में कीड़ा होगा, खाएँगे, है ना, और रहेंगे। और चूंकि गड्ढा है तो इसमें खूब सारा पानी होगा, वे सूखेगा भी नहीं। They were happy, वे बहुत खुश थे। They looked into it, वे उसमें देखे, है ना, कुएं में झांक कर देखे। And found a lot of water inside, और देखे अंदर ढेर सारा पानी है, खूब सारा, खूब सारा। नहीं लगा चलो कोई बात नहीं, खूब डुबी मारेंगे, स्नान करेंगे, खाना खाएंगे, है ना, खूब भोजन मिलेगा इसमें। वन frog Said, एक मेंढक बोला। वन frog Said, एक मेंढक बोला, गुड गॉड, बोला हे भगवान आपने बहुत कृपा करी हम पर। क्या करी? बहुत कृपा करी। कैसे? अरे खूब सारा पानी है, खूब सारा भोजन है। Let us jump in, बोले चलो इसमें कूद जाते हैं, है ना। दो मेंढक थे ना, तो एक मेंढक बोला कि चलो अब इसमें कूद जाते हैं। क्यों कूदेंगे? अंदर जाएंगे, खाना खाएंगे, पानी पिएंगे, खूब खेलेंगे, और क्या, ढेर, ढेर सारा पानी। वहाँ तो तालाब पानी है ही नहीं और कहीं पानी दिख नहीं रहा है। It will be safe and cool there, बोला हम लोग के लिए सुरक्षित रहेगा और अंदर ठंडा ठंडा भी लगेगा, अच्छा अच्छा भी लगेगा। गर्मी में लगता है ना कि कैसे कैसे ठंडा ठंडा पानी मिल जाए, तो कुएं के अंदर उन्हें लगा कि चलो बहुत अच्छा रहेगा, अंदर सुरक्षित भी रहेंगे और आराम भी मिलेगा। But the other frog was much wiser, लेकिन दूसरा मेंढक बुद्धिमान था, मूर्ख नहीं था, वो बुद्धिमान था। ही रिप्लाइड, वह बोला, नो नो फ्रेंड, बोला नहीं मित्र जल्दी मत करो, अरे रुको रुको मुझे सोचने दो। कौन बोला? दूसरा मेंढक। क्या बोला? अरे नहीं मित्र रुको थोड़ा मुझे सोचने दो। फर्स्ट थिंक, सोचो, how shall we come out if it dried out. बोला देखो मित्र, वहाँ तालाब में था, चलो सूख गया था तो वहाँ से उछल कर चले आए थे, क्योंकि कम गहरा था ना और लंबा चौड़ा भी था, तो आराम से हम लोग चले आए थे। मान लो थोड़ी देर के लिए ये ताल, ये कुआं सूख गया तो क्या करोगे, कैसे बाहर आओगे? उतना तो छलांग लगाओगे नहीं, कूद तो जाओगे आराम से, लेकिन अगर ये कुआं सूख गया तो वही कह रहा है ना, थिंक बिफोर you leap, कुछ भी करने से पहले सोचो कि क्या करेंगे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो कोई ज़रूरी है कि जो हम सोच रहे हैं वही होगा, जो सोच रहे हैं वो नहीं हुआ तो फिर क्या करोगे? The first frog Said, तब पहला मेढक जो था उसको अकल आ गई, बोला yes yes you are right, हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हो। क्या बोला? बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो। We should never act without thinking, हमें बिना सोचे समझे कुछ नहीं करना चाहिए। क्या बोला? हमें बिना सोचे समझे कुछ नहीं करना चाहिए। अब ये जो लेसन पढ़े इससे आपको क्या मैसेज मिला, क्या संदेश मिला? ऊपर भी लिखा हुआ है, नीचे भी लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है?
Think before you leap मतलब कुछ भी करने से पहले सोचिए। ऐसे ही नहीं कि कुछ भी करते रहिए, कुछ भी करते रहिए, नहीं, पहले अच्छी तरह सोचिए कि हमें ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। और सदैव ये पॉजिटिव नहीं सोचना चाहिए, सदैव ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हो ही गया। जैसे आपको भूख लगी है, सोचे चलो ठीक है घर चलते हैं, है ना, मम्मी से पैसा मांग लेते हैं, बाज़ार में जाकर खा लेंगे। आपने तो सोच लिया, अब ये भी आपको सोचना पड़ेगा ना, मान लीजिए मम्मी के पास उस समय पैसे नहीं है तो चलो मान लिए थोड़ा देर कि ये भी हो सकता है ना कि मम्मी ने पैसे दे दिए, बाज़ार में सारी दुकानें बंद हैं। जैसे देख रहे थे ना कितने दिन से दुकान बंद चल रही है, मान लीजिए दुकान बंद है तो फिर क्या करोगे? तो वही कह रहा है ये पैसे, ये लेसन कि कुछ भी करने से पहले सोचिए कि ऐसा करें नहीं करें, करेंगे तो क्या होगा, और नहीं तो बाद में अवश्य ही आपको पछताना पड़ेगा। जैसे इसमें पहला मेंढक था तो वो जल्दीबाजी में था, वो मूर्ख नहीं था, मूर्ख रहता तो कूद जाता, वो जल्दीबाजी में था, वो इतना सोचा नहीं था। उसे लगा कि चलो कोई बात नहीं, अंदर पानी मिलेगा, भोजन मिलेगा, आराम से खाएंगे पिएंगे। लेकिन जो दूसरा मेंढक था वो ज़्यादा बुद्धिमान था, वह बोला कि मित्र ऐसा करने से पहले सोचो, जल्दी मत करो। और फिर दूसरे मेंढक ने जब उसको कहा, पहली मेंढक उसकी बात मानी, सोची, दोनों विचार किया, फिर दोनों ने तय किया कि नहीं, ऐसा करने से कोई फ़ायदा नहीं है, इसीलिए ये दोनों भोजन की तलाश में आगे चले गए। आगे ही ना हुआ होगा, ये तो कहानी ख़त्म हो गया कि मेंढक कुआं में नहीं कूदा, उसके बाद तो भूखे थोड़े रहेगा, आगे गया होगा, कहीं और देखा होगा, कहीं उसको पानी मिल गया होगा, भोजन कर लिया होगा। तो इस लेसन का मैसेज यही है कि कुछ भी करने से पहले कई बार सोचिए कि हाँ ऐसा करना उचित है या नहीं है। ठीक है, इसे तीन चार बार रिवाइज कीजिए और इसको लर्न कीजिए।